अब की बारी बनिये पटवारी दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए Study Circle 247 चैनल को और बेल आइकाउन को दबाईए डेली कुछ नया सीखने के लिए दोस्तों पहला प्रस्न है पीचार सब्द किस खेल से सम्मंधित है इसका सही उत्तर है Option D, Basketball पीचार सब्द बास्केट बाल से सम्मंधित है Question No.2 थार मरुस्थल में सबसे बड़ी खारे पानी की जील कौन सी है इसका सही उत्तर है Option B, Sambhar Next है Question No.3 गंगा नदी की स्राजर से होकर नहीं गुजरती इसका सही उत्तर है Option C, Haryana Next है Question No.4 भारत में ताजे जल की सबसे बड़ी जील कौन सी है उत्तर है C, Ular जील Question No.5 किस मिट्टी को सबसे कम सीचाई की और सेक्ता होती है इसका सही उत्तर है Option B, काली मिट्टी Question No.6 धरती के तल का लगभग कितने प्रतिसत भाग पानी में है इसका उत्तर है Option C, 71% Next है Question No.7 नर्मदा नदी का अधिकांस भाग भारत के की सराज्य से होकर बहता है इसका सही उत्तर है C, मध्य प्रदेश Next है Question No.8 भारत में प्रवाहित होने वाली सबसे बड़ी नदी कौन सी है उत्तर है A, गंगा नदी Next है Question No.9 गंगा नदी को बांगला देश में किस नाम से जाना जाता है दोस्कों इसका सही उत्तर है Option A, पद्मा पद्मा के नाम से जाना जाता है गंगा नदी को बांगला देश में Next है Question No.10 वी स्वकास सबसे बड़ा नदी द्वीप माजूली का निर्मार करने वाली नदी कौन सी है तो यह है Option D, ब्रह्मपुत्र नदी Next Question आपके लिए प्रित्वी के उत्तरी धुरू एवं दक्षरी धुरू को मिलाने वाली रेखा को क्या कहा जाता है दोस्तों इसका उत्तर कमेंट वाक्स में दीजिए, धन्यवाद धन्यवाद दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक, सेयर और कमेंट जरूर करें ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम आपके लिए लाते रहें भीडियो हम आपके लादे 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 लादेश